नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 26 नवंबर, दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। पर्यटन विभाग के लेखन कंपटीशन में जीते लाखों का इनाम। सोनपुर मेला के लिए पर्यटन विभाग ने लॉन्च किया विशेष tour package. IFFI 2023 में Pankaj Tripathi ने बताया अपना शुरुआती करियर और एक्सपीरियंस। Driving license बनवाने के लिए जाने पूरी प्रक्रिया। आज होगा भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Intelligence Bureau में नौ सौ पंचानवे पदों पर निकली भर्ती। गृह मंत्रालय की ओर से आईबी में assistant central intelligence officer grade दो एग्जीक्यूटिव के नौ सौ पंचानवे पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो उसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website M H A dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 15 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक पास होना अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। पर्यटन विभाग के लेखन कंपटीशन में जीते लाखों का इनाम। बीते दिन यानी कि 25 नवंबर से बिहार सरकार के पर्यटन विभाग के द्वारा एक लेखन प्रतियोगिता की शुरुआत की गई है, जो कि 14 दिसंबर तक चलेगी। इस प्रतियोगिता में भाग लेकर इनाम जीता जा सकता है। बता दें कि प्रतिभागी हिंदी या अंग्रेजी दोनों में से किसी भी भाषा में अपना लेखन लिख सकते हैं। ऐसे में वो लोग जो इस प्रतियोगिता में भाग लेना चाहते हैं वह अपनी entry W W W dot tourism dot Bihar dot G O V dot in पर जमा करा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए प्रतिभागियों की उम्र 15 वर्ष या उससे अधिक होनी चाहिए। वहीं प्रतिभागी अपनी एंट्री सिर्फ पर्यटन विभाग के वेबसाइट पर उपलब्ध गूगल फॉर्म के माध्यम से पीडीएफ फॉर्मेट में जमा कर पाएंगे। मालूम हो कि यह लेख शॉर्ट या लॉन्ग दोनों फॉर्म में हो सकता है, जिसमें शॉर्ट लेख में 100 से 200 शब्द और लॉन्ग लेख में 400 से 500 शब्द होंगे। इस प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार के तहत 1 लाख रुपए, द्वितीय पुरस्कार के तहत पचहत्तर हजार रुपए, तृतीय पुरस्कार के तहत पचास हजार रुपए, सांत्वना पुरस्कार के रूप में 5 प्रतिभागियों को 2500 रुपए दिए जाएंगे। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Kaimur Hills के बारे में। Kaimur Hills लगभग चार सौ तिरासी किलोमीटर लंबी विंध्य पहाड़ियों का पूर्वी भाग है, जो मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में कटंगी से बिहार के सासाराम जिले के आसपास तक फैला हुआ है। विंध्य पहाड़ियों ने सबसे प्राचीन काल से मानव गतिविधियों को आश्रय दिया है। यह पहाड़ियां जो भारतीय उपमहाद्वीप में अरावली के साथ सबसे पुरानी चट्टान संरचनाओं में से एक है, मुख्य रूप से पुरानी आग्नेय चट्टानों से मिलकर बनती है, जो यहाँ उनके शानदार रूपों और सुंदर आकारों में देखी जाती है। यहाँ पर बहने वाली नदियां दुर्गम और ऊंचे घाटियों से होकर गुजरती हुई कई अनोखे जलप्रपात का निर्माण करती है। मानसून के समय इन जलप्रपातों की अलौकिक खूबसूरती और दुर्गम घाटियों के विहंगम दृश्य यहाँ के वातावरण को सुकून और रोमांच से भर देते हैं। इन पहाड़ियों पर पाए जाने वाले पौराणिक अवशेष संरक्षित किले, हिंदू देवी देवताओं के पौराणिक और रहस्यमय मंदिर इस घाटी की लोकप्रियता को और भी खूबसूरत बनाते हैं। प्रकृति प्रेमियों के लिए यह जगह स्वर्ग से कम नहीं है। यह स्थान पर्यटकों को उन्हें प्रकृति के करीब होने का एहसास कराता है। Kaimur घाटी की जैव विविधता, तरह तरह के पंछी, अनेकों जंगली जानवर, मूल्यवान आयुर्वेदिक औषधियां, रहस्यमय मंदिर, दुर्गम किले, प्राकृतिक जलप्रपात पर्यटकों के सफर को उत्साहित, अनूठा और रोमांचित बनाता है। सोनपुर मेला के लिए पर्यटन विभाग ने लॉन्च किया विशेष टूर पैकेज। बीते दिन से विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में पर्यटन विभाग के द्वारा पर्यटकों के लिए विशेष टूर पैकेज जारी किया गया है, जिसके तहत कुक टूर पैकेज में एक रात व दो दिन के लिए कपल टूर पैकेज तैयार किए गए हैं। इस पैकेज के लिए छह हजार रुपए देने होंगे, जिसमें इटियोस एसी वाहन, टूरिस्ट गाइड, ठहरने, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, स्नैक्स और पानी के साथ रात्रि विश्राम की सुविधा दी जाएगी। इसके अलावा एक दिवसीय स्पेशल टूर पैकेज के तहत AC bus, winger, decker bus के लिए प्रति पर्यटक नौ सौ रुपए, ट्रैवलर एसी से प्रति पर्यटक नौ सौ पचास रुपए, इनोवा के लिए एक हजार एक सौ रुपए प्रति व्यक्ति और इटियोस के लिए एक हजार तीन सौ रुपए प्रति व्यक्ति देने होंगे। बता दें कि इस पैकेज टूर के तहत पर्यटकों को वाहन, टूरिस्ट गाइड, स्नैक्स और पानी दिया जाएगा। अगर इस विशेष टूर पैकेज से जुड़ी कुछ जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो इसके लिए W W W dot B S T D C dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर देख सकते हैं। Bihar में यहाँ लग रहा दो दिवसीय रोजगार मेला। अगर आप बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 28 और 29 नवंबर को तकनीकी एवं गैर तकनीकी क्षेत्र में योग्यता रखने वाले अभ्यर्थियों के लिए Bihar के पूर्णिया में जिला प्रशासन एवं पूर्णिया जिला नियोजनालय की तरफ से श्रम संसाधन विभाग के तत्वाधान में दो दिवसीय नियोजन सह मार्गदर्शन मेला का आयोजन किया जाने वाला है, जो कि सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक आयोजित किया जाएगा। ऐसे में जो भी लोग इस रोजगार मेला में भाग लेना चाहते हैं उनका नेशनल करियर सर्विस पोर्टल पर निबंधन कराना अनिवार्य है। इस बारे में जिला नियोजनालय पदाधिकारी अजय कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस रोजगार मेला में भाग लेने वाले लोगों को अपने साथ निर्धारित जगह और निर्धारित समय पर एनसीएस पोर्टल पर निबंधित प्राप्ति आईडी की छायाप्रति, बायोडाटा और शैक्षणिक प्रमाण पत्र की छायाप्रति एवं तीन पासपोर्ट साइज फोटो लेकर पहुंचे। परीक्षा केंद्र की व्यवस्था को लेकर Chairman Atul Prasad ने दी नई जानकारी। BPSC की ओर से ली जाने वाली Bihar शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण की परीक्षा को लेकर परीक्षा केंद्र पर की जाने वाली व्यवस्था और तैयारी के बारे में Bihar लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा जानकारी साझा की गई है। उन्होंने कहा कि केंद्र, जिला और आयोग मुख्यालय स्तर पर कंट्रोल रूम बनाए जाएंगे। कंट्रोल रूम से सभी संबंधित केंद्रों से एक एक कमरा जुड़ा होगा। केंद्र के कंट्रोल रूम में उसके सभी कमरों का जिला मुख्यालय के कंट्रोल रूम में संबंधित जिले के सभी केंद्रों के कमरे का तथा आयोग मुख्यालय के कंट्रोल रूम से पूरे राज्य के केंद्रों के कमरे का एक्सेस होगा। वहीं सेवा उपलब्ध कराने वाली तकनीकी एजेंसी भी अपने स्तर से आयोजन की निगरानी करेगी। लाइव प्रसारण केंद्र जिला व आयोग स्थित कंट्रोल रूम में परीक्षा के दौरान होता रहेगा। उन्होंने कहा कि इसमें तृतीय पक्ष के प्रवेश की भी अनुमति होगी। Driving license बनवाने के लिए जाने पूरी प्रक्रिया। अगर आप driving license बनवाने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि driving license बनवाने के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से आवेदन किया जा सकता है। ऐसे में अगर आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो H T T P S colon slash slash Sarathi dot Parivahan dot G O V dot in slash पर जाएं और अगर ऑफलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए जिला परिवहन कार्यालय जाएं। बता दें कि driving license बनाने के लिए आयु सीमा 18 वर्ष के ऊपर होनी चाहिए। मालूम हो कि driving license बनवाने के लिए जिन दस्तावेजों की जरूरत होती है उनमें आवेदक का आधार कार्ड, मूल व स्थायी निवास प्रमाण पत्र, ब्लड ग्रुप का प्रमाण पत्र, चालू मोबाइल नंबर, आयु प्रमाण पत्र, आवेदक का फोटो और आवेदक का सेल्फ डिक्लेरेशन का फॉर्म शामिल होता है। Driving license के लिए ऑनलाइन स्लॉट बुक कर सकते हैं तथा driving license के लिए जिला परिवहन कार्यालय में ऑफलाइन टेस्ट देना होता है। लर्निंग लाइसेंस बनवाने के लिए सात सौ पचास रुपए तो वहीं फाइनल लाइसेंस के लिए चालान शुल्क दो हजार तीन सौ रुपए देने होते हैं। बता दें कि लर्निंग लाइसेंस की वैधता छह महीने की होती है। इसमें मिले जाने के एक महीने बाद टेस्ट ड्राइव देने के लिए स्लॉट बुक कर सकते हैं और टेस्ट ड्राइव में पास हो जाने पर सात दिनों के अंदर driving license आपके घर पर भेज दिए जाएंगे। IFFI 2023 में Pankaj Tripathi ने बताया अपना शुरुआती करियर और एक्सपीरियंस। Bihar के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता Pankaj Tripathi को आज किसी की पहचान की जरूरत नहीं है। बता दें कि चौवनवें international film festival of India के इवेंट में Pankaj Tripathi के द्वारा बातचीत करते हुए अपने शुरुआती करियर और एक्सपीरियंस के बारे में बताया गया। उन्होंने कहा कि वो अपने एक्टिंग के सपने को पूरा करने के लिए महज 30 साल की उम्र में मुंबई पहुंचे थे, लेकिन फिल्म में रोल मिलने में उन्हें लगभग 8 साल लग गए। लेकिन आज के 26-27 साल के युवा को उदास होते हुए और अपने प्रोफेशनल लाइफ से डिप्रेस्ड महसूस करते हुए देखकर निराशा हो जाता है। उन्होंने कहा कि दुनिया एक रंगमंच है और हम अपने जीवन में भिन्न-भिन्न भूमिकाएं निभाते हैं। एक्टिंग रियल लाइफ की भूमिका और भावनाओं का मनोरंजन है और इंसान को एक सही एक्टर बनने के लिए सहानुभूतिशील होने की जरूरत है। एक्टिंग एक व्यापक उद्देश्य का पूरा करता है और साथ ही अलग-अलग एंगल को समझने के बाद लोगों को बेहतर इंसान बनाता है। उन्होंने कहा कि जब आप खुद को किसी की जगह पर रखते हैं, उनके विचारों, भावनाओं, दृष्टिकोण को समझते हैं तो आप बेहतर इंसान बन जाते हैं।
सरकारी स्कूलों में नए कैलेंडर के अनुसार चलेंगी कक्षाएं। बिहार के सरकारी स्कूलों में कक्षा संचालित करने के लिए स्कूल के प्रधानाध्यापकों के द्वारा नया कैलेंडर तैयार किया जाएगा। बता दें कि इस नए कैलेंडर के अनुसार स्कूल में कार्यरत सभी शिक्षक कक्षाओं में शामिल होंगे। किस शिक्षक के द्वारा कितनी कक्षा ली गई है, इसकी जानकारी प्रतिदिन विभाग को देनी है। मालूम हो कि एक शिक्षक को प्रतिदिन छह कक्षाएं लेना अनिवार्य कर दिया गया है और प्रधानाध्यापक के द्वारा भी इसी हिसाब से कैलेंडर तैयार किया जाएगा ताकि सभी शिक्षक प्रतिदिन छह कक्षा ले सके। ऐसे में अगर किसी शिक्षक के द्वारा किसी दिन छह कक्षाएं नहीं ली जाती है तो उनका उस दिन के वेतन का भुगतान नहीं किया जाएगा। वहीं एक कक्षा कम से कम 45 मिनट का होगा। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे रामशरण शर्मा के बारे में। रामशरण शर्मा का जन्म आज ही के दिन 1919 में हुआ था। यह एक भारतीय वामपंथी इतिहासकार है। इन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय और टोरंटो विश्वविद्यालय में अध्यापन कार्य किया था और साथ ही लंदन विश्वविद्यालय के school of oriental and African studies में एक सीनियर फेलो, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के नेशनल फेलो और 1975 में इंडियन हिस्ट्री कांग्रेस के अध्यक्ष भी रह चुके थे। 1970 के दशक में दिल्ली विश्वविद्यालय के इतिहास विभाग के डीन के रूप में प्रोफेसर आर एस शर्मा के कार्यकाल के दौरान विभाग का व्यापक विस्तार किया गया था। विभाग में अधिकांश पदों की रचना का श्रेय प्रोफेसर शर्मा के प्रयासों को दिया जाता है। वे भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद के संस्थापक अध्यक्ष भी थे। उन्होंने अब तक 15 भाषाओं में प्रकाशित 115 पुस्तकें लिखी हैं। शर्मा भारतीय इतिहास लेखन के मार्क्सवादी मत से संबंध रहते थे। प्रोफेसर विपिन चंद्रा उन्हें डीडी कोसंबी के बाद भारत का सबसे महान इतिहासकार मानते थे। रामशरण शर्मा अपनी सादगी के लिए जाने जाते थे। वह लंबे गोरे और हमेशा धोती कुर्ता पहने रहने वाले थे। आज से शुरू होगा छह मासिक रविवार व्रत। हर साल भाद्रपद शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि के बाद जो रविवार आता है वह रविवार महारविवार के लिए प्रसिद्ध है। ऐसे में आज से यानी कि 26 नवंबर से सूर्योपासना का छह मासिक रविवार का व्रत कार्तिक शुक्ल प्रदोष व्यापनी पूर्णिमा में भरणी नक्षत्र में शुरू होगा। बता दें कि इस व्रत का नहाए खाए बीते दिन शनिवार को किया जा चुका है। मालूम हो कि इस व्रत में भी छठ व्रत की तरह महिलाएं एक दिन पहले यानी कि बीते दिन नहाए खाए करती हैं और फिर आज यानी कि 26 नवंबर को ठेकुआ, खीर, सोहारी, पूरी समेत अन्य पकवान तैयार कर बांस के डाला में ऋतुफल, पकवान, पान, सुपारी, फूलमाला, बधी माला, मौली, धूप, दीप, सिंदूर रखकर घर के खुले आंगन, छतिया, बालकोनी में सूर्यदेव की विधिवत पूजा करती है और उनके अर्घ्य देकर छह महीने के इस महारविवार के व्रत का संकल्प लेती है। दिसंबर में इस दिन हड़ताल पर रहेंगे बैंक कर्मी। अगर आप दिसंबर में बैंक से जुड़ा कोई काम करने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि दिसंबर में बिहार समेत पूरे देश में बैंक कुछ दिनों के लिए हड़ताल की वजह से बंद होने वाले हैं। दरअसल all India bank employees association के राष्ट्रीय महासचिव सी एच वेंकटाचलम के निर्देश पर बैंक कर्मियों के द्वारा बैंकों में मानव संसाधन की अत्यधिक कमी के विरोध में हड़ताल पर जाने का फैसला लिया गया है, जो कि चरणबद्ध तरीके से होगा। बता दें कि बैंक कर्मियों का यह हड़ताल 4 दिसंबर से 11 दिसंबर तक होगा, जिसमें 4 दिसंबर को जिस बैंक के कर्मी हड़ताल पर रहने वाले हैं उनमें भारतीय state bank, Punjab national bank और पंजाब एंड सिंध बैंक शामिल है। वहीं इसके अलावा 5 दिसंबर को बैंक ऑफ बड़ौदा और बैंक ऑफ इंडिया के कर्मचारी शामिल होंगे। 6 दिसंबर को केनरा बैंक और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, 7 दिसंबर को इंडियन बैंक और यूको बैंक, 8 दिसंबर को यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और बैंक ऑफ महाराष्ट्र और 11 दिसंबर को सभी निजी बैंक के कर्मी हड़ताल पर रहेंगे। नियोजित शिक्षकों को योगदान की तिथि से ईपीएफ मिलने का रास्ता साफ। बिहार के प्राथमिक से लेकर उच्च माध्यमिक स्कूलों में काम कर रहे करीब 4 लाख नियोजित शिक्षकों को कर्मचारी भविष्य निधि का लाभ मिलने का रास्ता साफ हो गया है। बता दें कि इसका लाभ शिक्षकों को योगदान की तिथि से मिलेगा। इस संबंध में बिहार के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी के नाम कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के द्वारा जारी कर दिया गया है। ईपीएफओ के क्षेत्रीय कार्यालय द्वारा जारी पत्र में सभी नियोजित शिक्षकों को ईपीएफ का लाभ 1 सितंबर 2020 की जगह उनके वास्तविक योगदान की तिथि से देने के लिए आगे की कार्रवाई करने के लिए कहा गया है। मालूम हो कि इसको लेकर शिक्षा विभाग के प्रमुख पदाधिकारी को समुचित कार्रवाई करने के लिए 10 दिनों का समय दिया गया है। ऐसे में अगर निर्धारित समय में कार्रवाई पूरी नहीं की जाती है तो ईपीएफओ की तरफ से ईपीएफ एवं एमपी एक्ट उन्नीस सौ बावन के तहत विभाग पर कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। बिहार में न्यूनतम तापमान में आई गिरावट। छठ महापर्व के बाद बिहार में मौसम ने अचानक से करवट लिया है। राजधानी patna समेत राज्य के अधिकतर भागों में पछुआ हवा के प्रभाव से ठंड का असर बढ़ गया है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के उत्तर पूर्व, उत्तर मध्य और दक्षिण पश्चिम भागों में कुछ स्थानों में सुबह में हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा और राज्य के शेष भागों में हल्के स्तर का कुहासा धुंध का असर दिखाई देगा। वहीं अगले 48 घंटों के दौरान राज्य के तापमान में कोई विशेष परिवर्तन की संभावना नहीं है। तत्पश्चात अगले तीन दिनों में राज्य के अधिकांश भागों के न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार पछुआ के प्रभाव से अधिकतम व न्यूनतम तापमान में उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रहेगी। सुबह के समय राज्य के अधिकांश हिस्सों में हल्के स्तर का कोहरा रहने की संभावना है और राज्य के उत्तरी हिस्सों के मध्यम स्तर का कोहरा देखने को मिलेगा। मौसम विभाग की ओर से जारी जानकारी में यह स्थिति नजर आ रही है। 18 साइबर अपराधियों को किया गिरफ्तार, छापेमारी में मोबाइल और नगद बरामद। साइबर अपराधियों पर नकेल कसने के लिए साइबर पुलिस के द्वारा लगातार कोशिश की जा रही है।
इसी कड़ी में नवादा में साइबर अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए वारसलीगंज के दो गांव चकवाए और पैनगढ़ी में छापेमारी करते हुए गांव के बगीचे को चारों तरफ से घेरते हुए 18 साइबर अपराधियों की गिरफ्तारी की गई है और साथ ही इस दौरान छापेमारी में 42 मोबाइल फोन, 14 सिम कार्ड, एक मोटरसाइकिल, 11 कॉपी, 150 पेज और दस लाख दो हजार रुपया नगद भी बरामद किया गया है। इस बात की जानकारी साइबर थाना में डीएसपी प्रिया ज्योति के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी गई है। उन्होंने बताया कि इन अपराधियों के द्वारा बजाज फाइनेंस के नाम पर ठगी की गई है। बता दें कि जिन लोगों की गिरफ्तारी की गई है उनमें दीपक कुमार, सूरज कुमार, राजेश कुमार, प्रिंस कुमार, पुष्पेंद्र कुमार, शंकर कुमार, राज्यपाल कुमार, शशि भूषण पांडे, कारू कुमार, राकेश कुमार, मंटू कुमार, राजू कुमार, चंदन कुमार समेत अन्य लोगों के नाम शामिल हैं। BPSC सहायक भर्ती मुख्य परीक्षा का रिजल्ट जारी। बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि BPSC के द्वारा सहायक भर्ती मुख्य परीक्षा 2022 का फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया गया है। ऐसे में वे अभ्यर्थी जो इस परीक्षा में शामिल हुए थे वो अपना रिजल्ट BPSC की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in slash पर जाकर देख सकते हैं। बता दें कि यह परीक्षा कुल 44 पदों को भरने के लिए आयोजित की गई थी, लेकिन एक पद मूक बधिर के लिए सुरक्षित रखने के कारण कुल 43 अभ्यर्थियों को अंतिम रूप से घोषित किया गया है। वहीं इस परीक्षा में कुल 633 अभ्यर्थी शामिल हुए थे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह परीक्षा 31 अगस्त 2023 को patna स्थित दो परीक्षा केंद्रों में दो पालियों में आयोजित की गई थी, जिसमें से पहली पाली की परीक्षा सुबह साढ़े नौ बजे से ग्यारह पैंतालीस बजे तक आयोजित की गई थी, तो वहीं दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर दो बजे से शाम चार पंद्रह बजे तक आयोजित की गई थी। टनल में फंसे मजदूरों को बचाने में आ रही मुश्किलें। उत्तरकाशी टनल में फंसे 41 मजदूरों को लगातार निकालने के लिए प्रयास किया जा रहा, लेकिन बीते दिन एक ऑगर मशीन के खराब हो जाने से बचाव कार्य में और भी देरी हो सकती है। इसको लेकर एनडीएमए के सदस्य सैयद अता हसनैन के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि टनल में फंसे इकतालीस मजदूर सही सलामत है। सभी मजदूरों को खाने पीने और जरूरत का सामान सप्लाई किया जा रहा। वहीं कुछ रिश्तेदारों के द्वारा भी फंसे मजदूरों से बातचीत की गई है। मजदूरों की मानसिक स्थिति पर निगरानी रखी जा रही, क्योंकि यह ऑपरेशन लंबा चल सकता है। उन्होंने बताया कि ऑगर मशीन सैंतालीस मीटर तक अंदर चली गई थी, लेकिन तभी मशीन के ब्लेड टूट गई और मशीन का कुछ हिस्सा अंदर ही रह गया। ऐसे में फिलहाल कटर से काम जारी है। ऑगर का इस्तेमाल अब पाइप को धक्का देने के लिए होगा। उन्होंने कहा कि मजदूरों को निकालने का प्रयास लगातार जारी है। ऑपरेशन जटिल होता जा रहा। हमने कभी समय सीमा नहीं दी है। जब भी पहाड़ों में रेस्क्यू ऑपरेशन किया जाता है उस पर भविष्यवाणी नहीं कर सकते। उपेंद्र कुशवाहा ने आरएलजेडी का जेडीयू में विलय की खबरों को बताया अफवाह। राष्ट्रीय लोक जनता दल के प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर जमकर हमला बोला गया है और साथ ही आरएलजेडी का जेडीयू में विलय की खबरों को मात्र अफवाह बताया गया। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी का जेडीयू का विलय का बात कोरी बकवास और महज अफवाह है, ऐसी कोई बात नहीं है। उन्होंने कहा कि अब मैं कभी भी भविष्य में नीतीश कुमार के साथ नहीं जाने वाला हूं।
जिस दिन से नीतीश कुमार की घोषणा की गई कि वह अपनी अगली सत्ता अपने भतीजे तेजस्वी यादव को देंगे, उस दिन से नीतीश कुमार ने अपनी पार्टी जेडीयू का डेथ सर्टिफिकेट पर साइन कर दिया। जेडीयू बिहार में पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। अब नीतीश कुमार के हाथों में शासन का कोई भी तंत्र नहीं रह गया है। उन्होंने कहा कि अब शासन का तंत्र राजद के हाथों में है और जब जब ऐसा हुआ है तब तब बिहार में भ्रष्टाचार और अपराध चरम पर होता है। स्पेशल स्टेटस और आरक्षण मुद्दे पर जेडीयू ने बीजेपी को घेरा। बिहार की राजधानी patna स्थित प्रदेश कार्यालय में जेडीयू प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा बीते दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर स्पेशल स्टेटस और आरक्षण मुद्दे को लेकर बीजेपी को घेरने का काम किया गया है। उन्होंने कहा कि हम लोग लगातार विशेष राज्य के दर्जे की मांग कर रहे हैं तो उसके उलट केंद्र सरकार की ओर से कुछ से कुछ बयानबाजी किया जा रहा, जो कि कहीं से भी ठीक नहीं है। उन्होंने कहा कि अभी भी गुजरात के नौ जिलों को स्पेशल स्टेटस दिया गया है और उसी के तहत उन जिलों को आर्थिक मदद भी दी जाती है। बिहार में ऐसे अट्ठाईस जिले हैं जो हमेशा बाढ़ और सुखाड़ से ग्रसित हैं। उन्होंने कहा कि ब्रिटिश काल से ही बिहार को उसका हक नहीं मिल रहा और वही हाल अब भी है। तब आप खुद समझिए कि बिहार का कल्याण कैसे होगा। जब तक केंद्र की सरकार अलग से आर्थिक पैकेज देकर उन जिलों में काम नहीं करवाएगी तब तक कुछ नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि अगर आरक्षण कोटा संबंधित बिल को नवी सूची में नहीं डाला जाता है तो हम समझेंगे कि वह बिहार में जो आरक्षण का कोटा बढ़ा है उसका बीजेपी के द्वारा कहीं से भी समर्थन नहीं किया गया है। आज होगा भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला। आज यानी कि 26 नवंबर को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का दूसरा मुकाबला तिरुवनंतपुरम के ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम में शाम सात बजे से खेला जाने वाला है। बता दें कि टी ट्वेंटी के पहले मुकाबले में भारत ने जीत हासिल कर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक शून्य की बढ़त बना ली है। ऐसे में आज का यह मुकाबला ऑस्ट्रेलिया जीतकर भारत की बराबरी करने का कोशिश करेगा। वहीं सीरीज का पहला मैच काफी हाई स्कोरिंग रहा और टीम ने दो विकेट से बाजी मारी। अब टीम इंडिया की नजर सीरीज में दो शून्य की बढ़त बनाने पर रहने वाली है। बता दें कि भारत ने तिरुवनंतपुरम में अब तक कुल तीन मुकाबले खेले हैं, जिसमें दो में जीत दर्ज की है तो वहीं एक मैच में हार का सामना करना पड़ा। बता दें कि भारत ऑस्ट्रेलिया का यह मुकाबला स्पोर्ट्स अठारह और कलर सिनेप्लेक्स पर ब्रॉडकास्ट किया जा रहा है। वहीं डीडी फ्री डिश इस्तेमाल करने वाले दर्शक डीडी स्पोर्ट्स पर फ्री में मैच देख सकते हैं। वहीं इस मैच की लाइव स्ट्रीमिंग आप जियो सिनेमा ऐप पर देख सकते हैं, जो बिल्कुल मुफ्त है। बिहार के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। देश के श्वेत क्रांति के जनक माने जाने वाले वर्गीज कुरियन का उन्नीस सौ इक्कीस में जन्म हुआ। नेशनल कैडेट कोर की उन्नीस सौ अड़तालीस में स्थापना हुई। देश का सर्वोच्च कानून हमारा संविधान उन्नीस सौ उनचास में अंगीकार किया गया। आजाद भारत के संविधान पर उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा के अध्यक्ष ने हस्ताक्षर किया। भारत में उन्नीस सौ साठ में पहली बार कानपुर एवं लखनऊ के बीच एस सेवा शुरू हुई। भारत के मुंबई नगर में 2008 में हुए आत्मघाती आतंकवादी हमला हुआ। आतंकवादियों ने ताज होटल में घुसकर अनेक अतिथियों को बंधक बना लिया। इसे भारतीय सेना ने तीन दिनों की कार्रवाई के पश्चात मुक्त करा लिया। मुंबई में 2008 में हुए आतंकवादी हमले में एक लोग मरे, 250 से अधिक घायल हुए। प्रसिद्ध लेखक, कवि, भाषाविद और संपादक नाथूराम प्रेमी का जन्म अठारह सौ इक्यासी में हुआ। भारत के प्रसिद्ध इतिहासकार और शिक्षाविद राम शरण शर्मा का जन्म उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ। प्रसिद्ध उद्योगपति एवं श्वेत क्रांति के जनक वर्गीज कुरियन का जन्म उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध सिनेमेटोग्राफर वी के मूर्ति का जन्म उन्नीस सौ तेईस में हुआ। भारत के मशहूर वैज्ञानिक और शिक्षाविद यशपाल का जन्म उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ। प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ पूर्व लोकसभा अध्यक्ष रवि राय का जन्म उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ। भारत के राजनेता तथा हिंदी साहित्यकार शंकर दयाल सिंह का निधन उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ। उन्नीस सौ बिरासी बैच के आईपीएस अधिकारी और मुंबई के आतंक विरोधी दस्ते के प्रमुख हेमंत करकरे का निधन दो हज़ार आठ में हुआ। मुंबई पुलिस में सेवारत एक वरिष्ठ पुलिस इंस्पेक्टर और एनकाउंटर स्पेशलिस्ट विजय सालस्कर का निधन दो हज़ार आठ में हुआ। प्रसिद्ध इतिहासकार तपन राय चौधरी का निधन दो हज़ार चौदह में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे वाहनों पर लोगो लगाने की मंजूरी के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे वाहनों पर लोगो लगाने की मंजूरी के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रही एक तस्वीर में दावा किया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने शिक्षकों के लिए डॉक्टरों और वकीलों की तरह अपने वाहनों पर लोगो लगाने की मंजूरी दे दी है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है, सुप्रीम कोर्ट द्वारा ऐसा कोई निर्देश नहीं दिया गया है। इंस्टाग्राम रील्स को अब बिना किसी थर्ड पार्टी ऐप के भी डाउनलोड किया जा सकता है। इससे पहले इस फीचर को अमेरिका में लाइव किया गया था, लेकिन अब इसे भारतीय यूजर्स के लिए भी लॉन्च कर दिया गया है। इंस्टाग्राम के हेड एडम मोसेरी ने इसकी जानकारी दी है। इस फीचर के आने से पहले रील्स को डाउनलोड करने के लिए third party reels saver app की जरूरत होती थी। ऐसे में अगर आप भी बिना किसी थर्ड पार्टी ऐप की मदद लिए बिना इंस्टाग्राम की रील्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे। सबसे पहले उस रील्स को सेलेक्ट करें और जिसे डाउनलोड करना है अब शेयर के बटन पर क्लिक करें। इसके बाद आपको नीचे की ओर कई सारे ऑप्शन दिखेंगे, उनमें से डाउनलोड के आइकन पर क्लिक करें। इसके बाद रील्स डाउनलोड करें। अयोध्या के राम मंदिर में सजेगा पच्चीस सौ किलो का घंटा, निकलेगी ओम की ध्वनि। अयोध्या में बन रहे श्री राम के भव्य मंदिर का उद्घाटन और भगवान राम की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को प्रस्तावित है। लेकिन इस भव्य समारोह में यूपी के एटा जिले के जलेसर से एक खास चीज भी पहुंचेगी, जिससे पूरा राम मंदिर गुंजायमान होगा। बता दें कि चीज है एटा जिले के जलेसर में बन रहा एक खास घंटा, जो कि पच्चीस सौ किलो का होगा। मालूम हो कि इस भारी भरकम घंटे के निर्माण में पच्चीस लाख रुपए की लागत लग रही है। यह घंटा zinc, copper, lead, tin, nickel, silver, gold जैसे सात से आठ धातुओं से मिलकर बना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जलेसर की मिट्टी खास है। ढलाई में मददगार मिट्टी की वजह से ही यहाँ बने घंटे में ओम की ध्वनि उत्पन्न होती है। इस घंटे को बनाने में करीब तीन महीने का समय लगा है और करीब ढाई सौ लोग लगे हैं। यह घंटा छह फीट ऊंचा, पंद्रह फीट गोलाई और पाँच फीट त्रिज्या का होगा, जो कि दिसंबर के दूसरे सप्ताह में विधि विधान के साथ अयोध्या भेजा जाएगा। अकाउंट में जीरो बैलेंस होने पर भी बैंक से पाएं दस हजार रुपए। अगर आप भी उन लोगों में हैं जिनके अकाउंट में जीरो बैलेंस है लेकिन आप बैंक से दस हजार रुपए तक का ओवरड्राफ्ट की सुविधा हासिल करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि सुविधा आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई जन धन योजना के तहत पा सकते हैं, जिसके तहत ग्रामीण इलाकों में रह रहे लोगों को जीरो बैलेंस पर बैंकिंग सेवाओं से जोड़ने का काम किया गया था। ऐसे में आप इस योजना के तहत बैंक से दस हजार रुपए तक ओवरड्राफ्ट की सुविधा पा सकते हैं। मालूम हो कि पहले ओवरड्राफ्ट की सीमा पांच हजार रुपए निर्धारित की गई थी, जिसे बाद में बढ़ाकर दस हजार कर दिया गया। इस ओवरड्राफ्ट के तहत आपसे मामूली ब्याज लिए जाएंगे। मालूम हो कि इस योजना का लाभ उन लोगों को मिल सकता है जिनके द्वारा कम से कम अपने बेसिक सेविंग्स अकाउंट को छह महीने के लिए अच्छी तरह से ऑपरेट किया हो, या फिर इस योजना का लाभ ओवरड्राफ्ट परिवार के कमाऊ सदस्य या महिला को भी मिल सकता है। लेकिन इसके अलावा आपका डीबीटी में लगातार पैसा आना जरूरी है। आपका अकाउंट आपके आधार नंबर से जुड़ा होना चाहिए, कहीं और आपका जनधन अकाउंट नहीं होना चाहिए और आवेदक की उम्र अठारह से पैंसठ वर्ष के बीच होनी चाहिए। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि BPSC, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास ऑस्ट्र हिंद 2023 आयोजित किया जाएगा? Option A Afghanistan, option B Australia, option C Arab, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया। अगला सवाल, हाल ही में नौवां पैन आईआईएम विश्व प्रबंधन सम्मेलन किस राज्य के संबलपुर में आयोजित किया जाएगा? Option A Odisha, option B Uttar Pradesh, option C Rajasthan, option D Haryana. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उड़ीसा। अगला सवाल, अशोक के सिंह स्तंभ बिहार में निम्न में से कहाँ है? Option A Rajgir, option B Patna, option C Vaishali, option D Gaya. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी वैशाली। अगला सवाल, हिंदुओं का पवित्र तीर्थ स्थल विष्णुपद मंदिर कहाँ स्थित है? Option A Gaya, option B Vaishali, option C Motihari, option D Patna.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गया। अगला सवाल, Bihar में किस वर्ष सरकार विरोधी प्रदर्शन में पुलिस की गोली से 35 छात्रों की मृत्यु हो गई थी? Option A 1955, option B 1975, option C 1961, option D 1967। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उन्नीस सौ सड़सठ। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है पुरुषोत्तम कुमार, सीमा कुमारी, कृष्ण कुमार यादव, रामचंद्र सिंह, पालन यादव, विवेक मिश्रा, राजा कुमार, सर्वजीत सिंह, राजीव कुमार, अभिषेक कुमार, गोनर शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, सुजीत गोप, सदुल्लाह पलवी, प्रयाग सिंह, शिवशंकर कुमार यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में सबसे प्रसिद्ध कौन सा मेला लगता है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।